हलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे फर्स्ट इंप्रेशन के बारे में अपने एक आहवत सुनी होगी, फर्स्ट इंप्रेशन इस लास्ट इंप्रेशन तो क्या फर्स्ट इंप्रेशन सच में इतना जरूरी है? और अगर सच में फर्स्ट इंप्रेशन इतना जरूरी है तो एक अच्छा फर्स्ट इंप्रेशन डालने के लिए आपको क्या करना है चलिए पता करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्स्राइब करिए साथ में बेल आइकॉन पी दबाईए जब हम किसी से पहली बार मिलते हैं उसका experience इतना strong और इतना impactful होता है कि उसी basis पे हम decide करते हैं कि हम दुबारा से उससे मिलना चाहेंगे या नहीं ये human psychology है और इसको primacy effect कहा जाता है इसके according किसी चीज या किसी इंसान का जो पहला experience होता है हमारे दिमाग को वही याद रहता है ये इतना strong होता है कि मान लीजिए अगर आपका first impression किसी पर अच्छा नहीं रहा और आप उसको reverse करना चाहते हैं तो आपको 8 positive experiences बनाने की ज़रूरत पड़ेगी तो जब कहा जाता है first impression is the last impression तो वो गलत नहीं है दोस्तों तो अब जब हम जानते हैं कि first impression इतना जरूरी है और इतना impactful है तो आखेर first impression अच्छा बनाए कैसे क्या चीज़े हैं जिससे first impression पर असर पड़ता है तो सबसे पहली चीज़ जो एक अच्छा first impression बनाने में matter करती है वो है आपका physical appearance तो क्या इसका मतलब ये है कि जो लोग naturally खूपसूरत हैं उनको हमेशा advantage रहता है नहीं not necessarily क्योंकि beauty एक subjective चीज़ है और ज़रूरी नहीं जो चीज़ मुझे सुन्दर लगे वो आपको भी लगे तो आप naturally सुन्दर है या नहीं लेकिन आप एक बहुती strong और impactful first impression बना सकते हैं अपनी grooming से जब हम पहली बार किसी से मिलते हैं तो पहली चीज़ जो हमारा दिमाग चेक करता है वो ये कि वो इंसान कैसा दिखता है और इसमें grooming एक बहुत important factor है अगर सामने वाला इंसान well groomed है यानि कि उसने अच्छे कपड़े पैने हैं उसके hair well set है उसकी physique अच्छी है उससे एक अच्छी fragrance आ रही है और उसकी body language कैसी है ये कुछ चीज़े हैं जिससे first impression का बहुत impact पड़ता है किसी से पहली बार मिलने पर हमारे दिमाग में जो processing होती है और उसकी timeline क्या होती है आप इसे देखकर समझ सकते हैं physical appearance के बाद जो next सबसे important चीज़ है वो है confidence अगर आप अपने body language और communication से confidence express कर पाते हैं तो एक बहुत ही positive impact होता है इस fact को verify किया जा सकता है Erica N. Carlson और सेमेन वजायर के एक study से जो की social, psychological and personality science में publish हो चुकी है तो याद रखिए जब आप किसी से पहली बार मिलते हैं और आप एक अच्छा first impression बनाना चाते हैं तो अपने physical attire के साथ साथ confidence पे express करिए एक और चीज़ जिससे आप एक अच्छा impression बना सकते हैं वो है आप क्या बात करते हैं जैसा कि हमने timeline में देखा जो words हम बोलते हैं वो भी बहुत important है साइट सी बात है जब आप physical attributes से और अपने confidence से impress कर चुके हैं तो आप कोई stupid बात नहीं करना चाहेंगे इसके लिए सबसे safe option है कि आप कम बात करिए और meaningful बात करिए इसके साथ ही आप reciprocal conversation style भी अपना सकते हैं जिसके according आप अपना conversation style सामने वाले के इसाफ से change करते हैं इसके according अगर आपको लगता है कि सामने वाला थोड़ी light conversation और थोड़ी मजाग के तरफ जा रहा है तो आप अपनी conversation भी थोड़ी light कर सकते हैं अगर सामने वाला serious बातें कर रहा है तो आप भी meaningful बातें ही करिए पहला अच्छा impression बनाने के लिए जो कुछ बातें और बहुत जरूरी है वो है smile, eye contact, एक confident body posture, एक सही volume में बात करना मतलब ना तो जाता जोड़ से बात करना और ना ही बिल्कुल दीरे से बात करना इसके अलावा अगर आपको handshake करने का मौका मिलता है तो एक firm handshake भी बहुत impactful होता है लेकिन याद रखिए दोस्तों अगर आप किसे female colleague से पहली बार मिल रहे हैं और आप male हैं तो आप खुद handshake offer मत करिए अगर सामने वाला आपको handshake offer करता है तो ही आप एक firm handshake के साथ response करिए उमीद है दोस्तों ये information आपको अच्छी लगी और comment करके जरूर बताइएगा कि आप इन tips को use कर पाए या नहीं